अकोला जिले में कोरोना के संक्रमण ने कोहराम मचा रखा है। कोरोना के उत्पत्ति काल से अभी तक सबसे अधिक पॉजिटिव मरीज निकले हैं। इसी के साथ उपचार के दौरान मरीजों की मौतें हो रही है, जिसने सभी को चिंता में डाल दिया है। शनिवार 5 सितंबर की सुबह इक्यासी पॉजिटिव मरीज निकले हैं, जिसमें 31 महिला और 50 पुरुष मरीजों का समावेश है, जिसमें 38 मरीज तांदली के हैं, पिंजर के 12 मरीज है, भटवाड़ी के 5 मरीज है, कौलखेड़ के 4 मरीज है, केशव नगर के 3 मरीज है, गौरक्षण रोड, छोटी उमरी और रणपीसे नगर के दो दो मरीज है। अन्य मरीज मंगलूर, बालापुर, मालेगांव बाजार, रेणुका नगर, रजपूतपुरा, तिलकवाड़ी, पंचगवान, अमान का प्लॉट, रविनगर, भारती प्लॉट, रामनगर और बेलूरा के हैं। शनिवार को उपचार के दौरान दो मरीजों की मौत हुई है, जिसमें कापसी तालाब निवासी तिहत्तर वर्षीय महिला का समावेश है, जिसे 2 सितंबर को दाखिल किया गया था। दूसरी मौत 60 वर्षीय पुरुष की हुई है, जो मूर्तिजापुर निवासी था, जिसे 2 सितंबर को दाखिल किया गया था। शुक्रवार की रात रैपिड एंटीजन टेस्ट की रिपोर्ट में 12 मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसका समावेश आज की पॉजिटिव रिपोर्ट संख्या और एक्टिव पॉजिटिव रिपोर्ट संख्या में किया गया है। इसी के साथ अभी तक प्राप्त पॉजिटिव रिपोर्ट की संख्या चार हजार चार सौ उनचास हो गई है। मरने वालों की संख्या एक सौ पैंसठ है। अभी तक तीन हजार तीन सौ चौहत्तर मरीजों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या 910 हो गई है। इस प्रकार की जानकारी सरकारी वैद्यकीय महाविद्यालय द्वारा दी गई है।